फ्रेंड्स, अपने एक व्यूअर ने रिक्वेस्ट किया कि डिप्रेशन और Anxiety के ऊपर एक वीडियो जरूर अपलोड की जाए। उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि जितनी जल्दी हो सके इस टॉपिक पर वीडियो अपलोड कर दी जाए। फ्रेंड्स, ये टॉपिक यानी कि डिप्रेशन और Anxiety मेरे लिए एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है, क्योंकि इस दौर से मैं भी गुजर चुका हूं और मैंने भी दो बार सुसाइड करने की कोशिश की है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी डिप्रेशन और Anxiety के शिकार हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आप चाहते हैं कि हेल्थ और फिटनेस से रिलेटेड वीडियोस आप तक आसानी से पहुंचे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हेलो एवरीवन, मैं Dr. Farooq Obaidullah, आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है जहां बातें होती हैं हेल्थ और फिटनेस की। फ्रेंड्स, डिप्रेशन और Anxiety के पीछे कई रीजंस हो सकते हैं। कुछ लोग डिप्रेशन में इसलिए चले जाते हैं क्योंकि उनकी इच्छाएं पूरी नहीं हो पाती। कुछ लोग इसलिए डिप्रेशन और Anxiety के शिकार हो जाते हैं क्योंकि वो खुद की और अपने से जुड़े लोगों की जरूरतों को पूरा नहीं कर पाते। और कुछ लोग इसलिए इसके शिकार हो जाते हैं कि उन्हें लगता है कि उनकी फीलिंग्स को कोई समझने वाला नहीं, उनकी फीलिंग्स की कोई रिस्पेक्ट नहीं करता। फ्रेंड्स, रीजन कोई भी हो जिसकी वजह से आप डिप्रेशन में हैं या Anxiety के शिकार हैं, मेरे बताए इन चार स्टेप्स को अगर आप फॉलो कर लेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कब आप इस समस्या से बाहर निकल गए। मैं जो चार स्टेप्स आपको बता रहा हूं वो सुनने में थोड़े अटपटे लग सकते हैं, लेकिन मेरा यकीन कीजिए कि अगर आज मैं आपको थोड़ा सा भी खुश दिखाई दे रहा हूं तो इन्हीं चारों स्टेप्स को फॉलो करने की वजह से। मेरा यह भी यकीन कीजिए कि अगर आज मैं एक हेल्थ एंड फिटनेस यूट्यूबर के रूप में आपके सामने खड़ा हूं और आप मुझे देख रहे हैं तो सिर्फ इसीलिए क्योंकि मैंने इन चारों स्टेप्स को फॉलो किया है। स्टेप नंबर वन, जितना जल्दी हो सके तुरंत जिम ज्वाइन कीजिए। जैसे ही आप एक्सरसाइज करना शुरू करेंगे आपके ब्रेन में डोपामाइन का सिक्रीशन बढ़ जाएगा। डोपामाइन की वजह से ये जो आप सैड सैड फील करते हैं, ये जो उदासी जिंदगी में छाई हुई है, ये उदासी जिम ज्वाइन करते ही खत्म हो जाएगी। स्टेप नंबर टू, आप किसी भी धर्म के हो, आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, आप कोई भी हो, ऊपर वाले से कनेक्ट हो जाइए, थोड़ा सा धार्मिक हो जाइए। मेरा यकीन कीजिए कि इस दुनिया में, इस ब्रह्मांड में ऊपर वाले से मजबूत पावरफुल एनर्जी कोई भी नहीं। तो आपके अंदर जो एक निगेटिव एनर्जी जाके बस चुकी है, ये ऊपर वाले से कनेक्ट होते ही आपके अंदर इतनी पॉजिटिव एनर्जी आ जाएगी कि पहले से मौजूद जो निगेटिव एनर्जी है वो आपसे बाहर निकल जाएगी। स्टेप नंबर थ्री, किसी भी अच्छे से पार्लर में जाइए, किसी भी अच्छे से सैलून में जाइए, फेशियल कराइए, मसाज कराइए, हेयर कट कराइए, पेडिक्योर कराइए, बॉडी मसाज कराइए, जो भी करवा सकते हैं आप, आपके पॉकेट में जितना पैसा है, आपके पर्स में जितना पैसा है, जितना आप बियर कर सकते हैं, वो सब कुछ जाकर आप पार्लर में या सैलून में करवाइए। जैसे ही आप अपनी केयर करवाएंगे पार्लर में या सैलून में, आपके अंदर से जो एक चार्म खत्म हो गया है, लोगों से मिलना नहीं है, मिलने का मन नहीं करता, बात करने का मन नहीं करता, अकेले रहने का मन रहता है, तैयार होने का भी मन नहीं करता, ये चार्म वापस लौट आएगा। थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट है आपको अपने बॉडी के ऊपर करना है, पार्लर में या फिर किसी अच्छे से सैलून में।
स्टेप नंबर फोर, एक लिस्ट तैयार कीजिए अपने समस्याओं की। वो समस्या बड़ी हो या छोटी हो, अगर आपको परेशान कर रही है तो वो समस्या लिस्ट में होनी चाहिए। अपनी सारी समस्याओं को लाइन से लिख लीजिए। जब सारी समस्याएं लिख जाएं तो उन सारी समस्याओं के सामने उन समस्याओं से कैसे लड़ना है इसे लिखिए। हो सके आपको एक घंटा लगे लिखने में, दो घंटा लगे, एक दिन लगे, चार दिन लगे, एक हफ्ते लगे। इशू ये नहीं कि आप कितने दिन में इस लिस्ट को तैयार कर पाते हैं, इशू ये है कि जब ये तैयार हो जाए लिस्ट तो रोज सुबह उठने के बाद सबसे पहले आपको इसी लिस्ट को पढ़ना है। पहले समस्याओं को पढ़ना है और उन समस्याओं से लड़ने के लिए जो तरीका आपने खोजा है उसे पढ़ना है। चमत्कार हो जाएगा आपके लाइफ में, मैं आपसे वादा कर रहा हूं। फ्रेंड्स, ये चारों स्टेप्स अगर आपने फॉलो कर लिया तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि डिप्रेशन या Anxiety जैसी चीज से आप कब बाहर निकल गए। इस उम्मीद के साथ आपसे विदा लेता हूं कि मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी। अगर आपको लगता हो मैं मेरे वीडियोस आपके लिए, आपका फ्रेंड्स के लिए, सोसाइटी के लिए थोड़े से भी फायदेमंद है तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks a lot.